संदेट विज संदीट चैनल में मैं नाव संदीब है। हमेशे के तरह संदे को मैं इसमिया टॉपिक लेकि आया हूँ और आज का टॉपिक है ताइप्स ओफ क्लाउड कम्यूटिंग यहाँ कहसे हैं क्लाउड डिप्लाइमेंग मॉडल्स कितने परकार के होते हैं। Cloud Computing तीन प्रकार्ट किये होते हैं Public Cloud Computing, Private Cloud Computing, Hybrid Cloud Computing अगर हम बात करें Public Cloud Computing की तो हम नाम से श्मसक्ते है वो Services जनरal Public इने से एवेलिबल हो Public Cloud Computing के Examples है जिसे Google Drive, Dropbox ये सब Examples है Public Cloud Computing के हम कहा सकते हैं कि Public Cloud Computing globally deploy होता है Public Cloud Computing cost effective होता है, ज्याजा महाने होता है Public Cloud Computing में Privacy कम होती है दोस्तों Security कम होती है और Public Cloud Computing में जादा Modifications नहीं हो सकती है जादा Customizations नहीं हो सकती है Public Cloud Computing में तो Public Cloud Computing होता है जो General Public के लिए Available हो इसमें Resources को Share करा जाए तो यह होता है Public Cloud Computing आया दोस्तों समझते हैं कि Private Cloud Computing क्या होता है आप नाम से इसमन सकते हैं private जो privately available हो private cloud computing में services एक dedicated company के लिए provide कर जाती है एक particular company के लिए provide कर जाती है private cloud computing में resources को share नहीं करा जाता है publicly हम कह सकते हैं कि private cloud computing locally deploy होती है private cloud computing security काफी अच्छी होती है private cloud computing में customization काफी अच्छी होती है आप इसको modify कर सकते हैं लेकिन private cloud computing इतनी cost effective नहीं होती है वो थोड़ी सी मेहनी होती है दोस्तों अब मैं बात करूंगा hybrid cloud computing की दोस्तों hybrid cloud computing दोने को combination होता है public cloud computing और private cloud computing का combination होता है इसलिए काफी cost effective होती है काफी efficient होती है मैं आशा करता हूं दोस्तों आपको समझ आ गया होगा कितने पर काफी cloud computing होते हैं और मैं hope करता हूं आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप लिए लाइक करें कॉमेंट करें शेर करें आप सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि मैं आगे वीडियो बनाता रहूंगा और जो आप सब्सक्राइब करते हैं तो अब बेल आइकन को जरूब क्लिक करें जिससे आपको नीव वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहें अभी के लिए इतना ही दोस्तों मैं द्वास संड़े को एक नए वीडियो लेकिया हूंगा तब तक के लिए टेक केयर और गुडबाए